नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए Sunday Comment Box में, जहां हम आपके पूछे गए जरूरी सवालों के जवाब देने की आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करते हैं। गाइस, वीडियो शुरू हो उससे पहले मेरा आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइस, मैं खरगोश से संबंधित वीडियोज ही बनाता हूँ और आपको हमेशा यहाँ रैबिट से रिलेटेड कुछ न कुछ नई जानकारी देखने और सीखने को जरूर मिलेगी। तो चलिए गाइस, ज्यादा बातें न करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। First question, Ritu Kumari Chauhan, sir मेरे खरगोश के प्राइवेट पार्ट के पास के एरिया में चोट लग गया है, वहां खून जम गया है, क्या करूं बताएं प्लीज। मेरा खरगोश अभी एक साल का भी नहीं है। तो देखिए, अगर आप मेरी सलाह माने तो एक बार अपने आसपास के किसी अच्छे वेट डॉक्टर को उसे जरूर दिखा लीजिए और डॉक्टर की सलाह से ही ट्रीटमेंट करने की कोशिश करें तो ज्यादा बेटर रहेगा। बाकी घरेलू उपचार की बात करें तो आप हल्दी और सरसों के तेल का पेस्ट बनाकर वहां लगाएं, वो नॉर्मल हो जाएगा। Next question, Vicky Chauhan, sir मेरे खरगोश के बाल आपस में चिपक कर बड़े बड़े बाल बन रहे हैं तो क्या करें? क्या कोई ऐसी चीज है जिससे चिपके बाल छूट जाएं? Please reply. तो देखिए, आप जहां तक हो सके बालों में कंघी करने की पूरी कोशिश करें। आप धीरे धीरे कंघी करके और कोकोनट ऑयल का यूज करके सारे चिपके बालों को दूर कर सकते हैं और लंबे समय तक बालों को चमकदार भी बना के रख सकते हैं। आप ज़्यादा कोशिश करें कि आपके रैबिट गीले में ना रहने पाएँ, सूखे जगह पर रखने की कोशिश करें जिससे गंदगी वगैरह ना हो और आप उन्हें सही डाइट दें जिससे उनका लैट्रिन पतला होकर बार बार उनकी बॉडी में ना चिपके। और आप हमेशा हफ्ते में कम से कम दो बार कोकोनट ऑयल लगाकर अपने रैबिट के बालों में कंघी करें। ऐसी समस्या आपको कभी भी फेस नहीं करनी पड़ेगी। Next question, Ayan Tamboli, sir मेरी रैबिट नेस्ट बना रही है, बच्चे कब देगी? तो देखिए, जब मादा खरगोश का प्रेगनेंसी पीरियड 30 से 32 दिन का पूरा हो जाएगा तब वो बच्चों को 100% डिलीवर कर देगी। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। Next question, user C Q two Z X five, sir हमारी खरगोशनी ने बच्चे दिए लेकिन बाल नहीं निकालती, इसकी क्या वजह है? क्योंकि इस तरह हमें पता नहीं चलता किसने बच्चे दिए हैं कि नहीं। सर प्लीज आप हमें बता दें ऐसा क्यों करती है? तो देखिए, ऐसा बहुत ही रेयर खरगोश करते हैं और बाल ना निकालने वाले ज़्यादातर खरगोश ऐसे होते हैं जो अपने बच्चों की केयर कम करते हैं, जिसकी वजह से वो ऐसा करते हैं। बट अगर आपकी मादा खरगोश बच्चों को दोनों टाइम दूध पिला रही है तब आपको उसके लिए बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। बट अगर दूध नहीं पिला रही तब आपको समझ जाना है कि आपकी मादा खरगोश बच्चों की अच्छे तरीके से केयर नहीं करेगी। Next question, X Hrithik, hello sir मेरी रैबिट ने फाइव बच्चे दिए हैं पर मेल रैबिट ने फिर से बच्चे देने के एक दिन बाद मीटिंग कर लिया है और उसे ब्लीडिंग हो रही है, हम क्या करें? तो देखिए, मैं अपनी सारी वीडियोज में आप सभी को हमेशा यही एक चीज़ बताता हूं कि जब मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो जाए तब नर खरगोश को उसके पास जरूर रखना चाहिए, पर अलग अलग। कहने का मतलब है कि वो एक साथ भी रहें और मीटिंग भी ना करने पाए और बच्चे देने के कम से कम तीस दिन बाद तक नर और मादा खरगोश को एक दूसरे से मीटिंग करने के लिए कभी भी नहीं रखना चाहिए। बट आप लोग लापरवाही करते हैं और प्रेग्नेंट हो जाने के बाद से लेकर बच्चे देने तक आप लोग हमेशा नर मादा खरगोश को एक साथ ही रखते हैं, इसीलिए आप लोगों को काफ़ी सारा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। और रही बात उसके ब्लीडिंग की, तो अगर ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है तब आप बारह से चौबीस घंटे इंतजार कर लीजिए।
अगर बंद नहीं होता है तो एक बार किसी अच्छे वेट डॉक्टर को जरूर दिखा लीजिए, वरना प्रॉब्लम हो सकता है। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। Next question, Poonam Agarwal, sir मेरा रैबिट मेरे से डरता है, बताएं कि वो मेरे पास आने लगे। तो देखिए उसके लिए आप उसे ज़्यादा टाइम दीजिए, उसकी मनपसंद चीज़ें उसको अपने हाथ से खिलाएं और उसके सर पर हाथ फेरें, उसे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देने की कोशिश करें और उससे बॉन्डिंग बनाने की कोशिश करें। आप उसे भूल कर भी मारे पीटे या चोट ना पहुँचाएँ और बहुत ज़्यादा डरावने माहौल में ना रखें। जब वो धीरे धीरे आप पर ट्रस्ट करने लगेगा तब हंड्रेड परसेंट वो आपके पास भी आएगा और आपके साथ मस्ती भी करेगा। Next question, user S T three F Q four, sir खरगोश को कपड़ा पहना सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं होगी ना सर्दी में? तो देखिए वैसे तो खरगोश कपड़े वगैरह पहनना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। वो कपड़े पहना देने पर अपने आप को अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं, जिससे उनको दिक्कत होने लगती है। बाकी अगर आप पहनाना ही चाहती हैं और आपका रैबिट अच्छे से पहनकर जरा भी अनकंफर्टेबल नहीं महसूस कर रहा है तब आप पहना दीजिए, वरना मैं तो आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा कि आप लोग अपने रैबिट को कपड़े वगैरह ना ही पहनाएं और रस्सी वगैरह से बांध कर ना ही रखेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शीतल शीतल, खरगोश बच्चा दिया चार हो गया, उसका बाद में उसका माँ। तो देखिए बच्चे देने के बाद अगर माँ खरगोश की मौत हो जाती है तब आप लोग बच्चों को दोनों टाइम खुद से ही दूध पिलाने की पूरी कोशिश करें और आप गोट मिल्क, काउ मिल्क या किटन मिल्क परचेस करके बच्चों को दूध पिलाएं, वरना दूध ना पिलाने की कंडीशन में बच्चों को प्रॉब्लम हो जाएगा। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरोज कोल, भाई बताओ प्लीज मेरे रेबिट को बिल्ली ने काट ली है, गर्दन में और आंख में तो आंख फूली है और मुंह से ब्लीडिंग हुई है, आसपास कोई डॉक्टर भी नहीं है, क्या करूं, घर पर ही कुछ उपचार बताएं प्लीज मेरे भाई। तो देखिए वैसे तो आप कोशिश करके किसी अच्छे वेट डॉक्टर को दिखा लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, और अगर आप डॉक्टर को दिखाने में असमर्थ हैं तब आप हल्दी और सरसों के तेल का पेस्ट बनाकर अच्छे तरीके से लगाइए और उसके मन का डर निकालिए, क्योंकि इस कंडीशन में रैबिट बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, जिसकी वजह से वो डिप्रेशन में जा सकते हैं, बाद में उसको बचाना मुश्किल हो सकता है। इसलिए आप लोग जहाँ तक हो सके हल्दी और सरसों के तेल का पेस्ट बनाकर लगाएं जरूर, बट उसके मन के डर को निकालने की पूरी कोशिश करें और उसे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें, क्योंकि घाव से ज़्यादा उसके अंदर का डर खतरनाक है। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्कान ठाकुर, मेरी खरगोश बेबीज नहीं दे रही है, बत्तीस दिन से सत्रह दिन ज़्यादा हो गया है और खरगोश से मीटिंग भी कर रही है, तो इसे कोई प्रॉब्लम होगी क्या, प्लीज़ रिप्लाई। तो देखिए अगर बत्तीस दिन से सत्रह दिन ज़्यादा हो गया है तब आप हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाइए कि आपकी मादा खरगोश बिल्कुल भी प्रेग्नेंट नहीं थी। आप फिर से उसका मीटिंग करवाएं और मीटिंग के चार से पाँच दिन बाद फिर से आप उसे नर खरगोश से अलग रखें और फिर से बत्तीस दिन का वेट करें। अगर वो प्रेग्नेंट होगी तो हंड्रेड परसेंट बत्तीस दिन बाद बच्चों को डिलीवर करेगी। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। Next question, user U zero eight E two, मेरी फीमेल रैबिट को बिल्ली ने पकड़ लिया था और वो छूट भी आई, क्या मेरी रैबिट मर जाएगी क्या, प्लीज रिप्लाई मी। तो देखिए आप उसके मन का डर निकालने की पूरी कोशिश करें, अगर वो डिप्रेशन से बाहर चली आएगी तो बिल्कुल भी मरने का चांस नहीं है। बाकी तो सभी का जीना मरना ऊपर वाले के हाथ में है। यानी मेरे कहने का सिर्फ यही मतलब है कि आप उसके अंदर के डर को निकालने की पूरी कोशिश करें, उसे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें, पूरी तरह से नॉर्मल हो जाएगी, no problem. Next question, YouTube क्रिएटर्स, मेरे रैबिट के 36 दिन हो गए हैं, वो प्रेग्नेंट भी है पर बच्चे नहीं हुए। तो देखिए आप दो से तीन दिन और वेट कर लीजिए, हो सकता है आपको डेट जोड़ने में कोई गलती हो गई हो। और अगर आप 100 परसेंट क्लियर है कि आपकी मादा खरगोश उसी डेट में प्रेग्नेंट हुई है और उसका बत्तीस दिन से ज़्यादा हो गया है, तब आप दो से तीन दिन चार दिन और वेट कर लीजिए। और फिर भी इतने दिन में अगर वो बच्चों को डिलीवर नहीं करती है तब आपको समझ जाना है कि वो प्रेग्नेंट ही नहीं है, आपको फिर से उसका मीटिंग करवाना पड़ेगा। Next question, user C W five J V nine, भाई मेरा तो खरगोश का बच्चा कमजोर हो चुका है, वह सब ठीक हो जाएंगे? तो इसका आंसर है यस, बट आप दोनों टाइम बच्चों को प्रॉपर तरीके से दूध पिलाइए और जब बच्चे तीस से बत्तीस दिन के हो जाए तब आप उनको खाना पीना अच्छे तरीके से दीजिए, वो पूरी तरह से नॉर्मल हो जाएंगे। आपको उसके लिए बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, बट आपको उनके खिलाने पिलाने पे अच्छी तरीके से फोकस करना है। Next question, Murtuza Khan, sir मेरे मादा रैबिट अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाती है। तो देखिए आप उसे अच्छी डाइट दीजिए, उसे हाई न्यूट्रिएंट्स वाला फीड दीजिए। बच्चे देने के बाद माँ खरगोश को क्या क्या चीज़ें खिलाना पिलाना चाहिए, इन सभी टॉपिकों पर मेरे चैनल पर वीडियोज हैं, आप जाकर देख लीजिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। क्योंकि जब तक आप अच्छे तरीके से उसे डाइट नहीं देंगे और उसको दूध जनरेट नहीं होगा तब तक वो बच्चों को दूध कैसे पिलाएगी, आप खुद ही, बाकी आप खुद ही समझदार हैं। और माँ खरगोश के बच्चे देने के बाद दूध ना पिलाने का 95% कारण होता है सिर्फ और सिर्फ उसका डाइट, जो उसे सही तरीके से नहीं मिल पाता है। Next question, user E M seven G P eight, मेरी मादा खरगोश को नर खरगोश गले पर पंजा मार दिया है, क्या करें? तो देखिए अगर घाव ज़्यादा है और दिक्कत हो रही है तब आप एक बार किसी डॉक्टर को दिखाकर वहाँ किसी भी ऑइंटमेंट का यूज कर सकते हैं। बट अगर हल्का फुल्का घाव है तब आप घर पर ही हल्दी और सरसों के तेल का पेस्ट बनाकर लगा दीजिए, वो नॉर्मल हो जाएगी। और अगर घाव ऐसी जगह पर है जहां मिट्टी वगैरह बार बार ज़्यादा लग रहा है तब आप डेटॉल या सेवलॉन से साफ सफाई करके ही वहां हल्दी और सरसों के तेल का पेस्ट बनाकर लगाएं, इससे घाव जल्दी रिकवर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमन कुमार सिन्हा, मेरे टू मंथ के रैबिट्स हैं, कैसे केयर करें विंटर में, फ्रॉम पटना बिहार, अनुपम सिन्हा। तो देखिए विंटर सीजन में खरगोश के 30 से 60 दिन के बच्चों की केयर कैसे की जाती है, या एक से 30 दिन के बच्चों की केयर कैसे की जाती है, या खरगोश के बच्चों की बड़े होने तक केयर कैसे की जाती है, इन सभी टॉपिकों पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज हैं जिसमें मैंने बताने के साथ साथ सारी चीज़ें दिखाने की भी कोशिश की है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिए, आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। Next question, user R L three D J three, दुकानदार बोला मेल और फीमेल है, खरगोश मैंने ले लिया, अब वो लोग 1.5 मंथ के हैं, कब तक देखने को मिलेगा संभोग? तो देखिए उसके लिए अभी आपको कम से कम सात महीने का वेट करना ही होगा। अगर आप उसके पहले उनका मीटिंग करवाना चाहेंगे तो आपको काफी सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, बाकी आप खुद ही समझदार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवम सिंह, भाई मेरी खरगोशनी है ना, दो दिन से बाल निकाले, उसके बाद दो तीन दिन बाद से उछल कूद कर रही। तो देखिए अगर आपकी मादा खरगोश प्रेग्नेंट होगी तब वो बत्तीस दिन पूरा हो जाने के बाद बच्चों को डिलीवर करेगी, बट कभी-कभी प्रेग्नेंट ना होने की कंडीशन में भी मादा खरगोश फेक नेस्टिंग करती हैं।
यानी वो अपने बाल वगैरह निकालती हैं पर बच्चे नहीं देती हैं। Next question, king Kamran YT, sir मेरे रैबिट के बच्चे पंद्रह दिन के हैं लेकिन ये मेरे हाथ से गिर गए थे और उसके नाक से खून निकल रहा है, प्लीज़ सर। तो देखिए इन कंडीशन में तुरंत आपको अपने रैबिट को किस, किसी अच्छे वेट डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए और अगर आपके पास वेट डॉक्टर नहीं है तब आप इंसानों के डॉक्टर के पास ले जाकर उसका ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। और अगर आप इन सब कंडीशनों में किसी के रिप्लाई का एडवाइस का वेट करेंगे तब देर हो जाने पर प्रॉब्लम हो सकता है। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सालेह मंसूरी, भाई पता नहीं मेरे खरगोश के बच्चे, एक तो उसका बॉडी बहुत ज़्यादा ठंडा हो जा रहा है और वो मर रहे हैं और उनका बॉडी बहुत ब्लू हो गया है और हाँ और हिल भी नहीं रहे हैं, लेकिन उसको अगर गर्म में रख रहे हैं तो हिल रहे हैं, तो क्या करें भाई, प्लीज़ रिप्लाई। तो देखिए आपके बताने के अनुसार आपके सभी रैबिट्स को ठंडी लगी हुई है। आप ऐसी जगह बच्चों को रख रहे हैं और खरगोश को रख रहे हैं जहां ठंड बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये सब प्रॉब्लम आपको देखने को पड़ रही है। आप अपने रैबिट को ठंडी से बचाइए, बाकी आपके सारे रैबिट नॉर्मल हो जाएंगे। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और गाइज जिन जिन रैबिट लवर भाई बहन का कमेंट आज पिक नहीं हो पाया है, मैं कल Monday Reply Box में उन सभी के कमेंट को पिक करके रिप्लाई देने की, उनकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए गाइज मिलते हैं कल Sunday comment box part two यानी Monday Reply Box में। तब तक के लिए जय हिंद।